हेलो दोस्तों, नमस्कार। कुमार repairing house में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास फिर से एक CRT TV आया है, जिसमें देख सकते हैं रिटेस्ट लाइन की प्रॉब्लम है। ऊपर पार्ट पर रिटेस्ट लाइन आती है और नीचे हमारी पिक्चर जो है दोस्तों क्लीन दिखता है और साथ साथ में दोस्तों वाइट कलर का भी रिटेस्ट लाइन एक दिखता है। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम कहाँ से हुआ है और कौन सा पार्ट्स में प्रॉब्लम है, आज बारीकी से जानेंगे और इस रिटेस्ट लाइन को हम लाइव प्रूफ के साथ जो है दोस्तों रिपेयर करके दिखाएंगे। तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक देखिए और अगर हमारी वीडियो आप सभी को पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन घंटी जो है ऑल पर सेट करके रखिए ताकि आने वाले हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को करते हैं शुरुआत। सबसे पहले हम इस CRT TV पर लगे हुए कैबिनेट को हम खोलेंगे और हम वर्टिकल सेक्शन पर ही काम करने वाले हैं। ये वर्टिकल सेक्शन का ही फॉल्ट है। तो चलिए हम पीसीबी को खोलेंगे और खोल के देखते हैं चेक करके। तो पीसीबी को हम खोल के क्लियरली रेडी कर चुके हैं और अगर आपके पास भी ऐसे देख साफ़ सुथरा कर लीजिएगा दोस्तों। और उसके बाद पीसीबी को जो है दोस्तों इस तरह से रख लेना है, जो कि हम इस तरह से क्लियर करके रख चुके हैं। अब हमें मल्टीमीटर से हमें सारी सप्लाई को सबसे पहले चेक करके देख लेना है। कोई भी सप्लाई अगर हमारी वीक हो रही है तो उसकी वजह से भी ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन दोस्तों ये जो हमारी टीवी पर प्रॉब्लम आई है ये वर्टिकल सेक्शन से ही कोई फॉल्ट है जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो दोस्तों जब भी आप CRT TV को repairing करेंगे, सबसे पहले CRT TV पर जितने भी कंपोनेंट, रेजिस्टेंस या पीएफ लगी हुई है सभी को एक बार अच्छी तरह से देख लेना है, जो कि हम पहले ही देख चुके हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती जिसकी वजह से हम वो पार्ट को हम रिमूव कर चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, जो ज़रूरी पार्ट है वही इस वीडियो पर बताएंगे, जिसके ज़रिए आपको आसानी पूर्वक से repairing करने की जो टेक्नोलॉजी है वो हम दे पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम ग्राउंड कहीं भी कर लेंगे और 110 की सप्लाई को हम देखेंगे सबसे पहले। तो दोस्तों 110 की सप्लाई जो है थोड़ी सी बढ़ी हुई है। तो चलिए यहाँ मॉड्यूल लगी हुई है, मॉड्यूल को हम थोड़ी सी कम कर लेंगे और इसकी 110 की सप्लाई जो है दोस्तों हम 110 पर ही सेट करेंगे। तो थोड़ी सी हम माइनस कर लेंगे और फिर से चलिए हम पीसीबी पर हम फिर से लाइन देंगे और इसकी टेस्टिंग फिर से हम करके देखेंगे। तो माइनस और यहाँ एक प्लस देख सकते हैं।
थोड़ी सी अभी कम है दोस्तों, चलिए हम फिर से दोबारा बढ़ा लेते हैं। अब बढ़ा चुके हैं, अब चलिए फिर से हम चेक करके देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों मल्टीमीटर पर फॉलो करेंगे। पीसीबी पर जो है दोस्तों 110 की सप्लाई की जगह अगर 105 7 आती है तो भी ठीक है। तो देख सकते हैं 105 आ रही है, तो ये 110 की जगह हम 105 की सप्लाई कर चुके हैं। चलिए स्क्रीन पर जाके देखते हैं, अगर ये सप्लाई बढ़ने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा था। तो दोस्तों बिल्कुल सही में कोई भी दिक्कत नहीं है, ये पीसीबी से ही कोई प्रॉब्लम है। चलिए हम देखते हैं। वोल्टेज 110 की जगह अगर 120-25 भी आ जाती है तो टीवी पर जो है दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो देख सकते हैं ये पीसीबी पर जो है दोस्तों 105 वोल्ट की सप्लाई हम सेट कर चुके हैं। अब बाकी जो सप्लाई है उसे भी हम चेक करके देखते हैं कहाँ किस जगह से प्रॉब्लम हुआ है। तो 110 की सप्लाई 105 आ रही है और यहाँ वर्टिकल सेक्शन पर 13 वोल्ट और इधर भी साढ़े बारह वोल्ट और माइनस सप्लाई पर भी देख सकते हैं तेरह वोल्ट, यानी कि वर्टिकल सेक्शन पर जो सप्लाई आनी चाहिए वो बिल्कुल बन रही है। और यहाँ आठ वोल्ट की सप्लाई पर साढ़े सात वोल्ट, यहाँ भी सप्लाई हमारी सही है। तो यहाँ जो आउट पिन पर देख सकते हैं एक नंबर पिन पर जो डेढ़ वोल्ट की सप्लाई है वो भी आ रही है। और दूसरे नंबर यहाँ यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, यहाँ भी हम देखेंगे चेक करके। तो दोस्तों सभी रेजिस्टेंस कंपोनेंट और कंडेंसर इस सबको अच्छी तरह से देखना है दोस्तों, देख लीजिएगा। तो हम जो है दोस्तों यहाँ देख सकते हैं, यहाँ भी जो सप्लाई लगी हुई है, यहाँ एक रेजिस्टेंस के थ्रू हमारी बारह वोल्ट की सप्लाई तीन नंबर और छः नंबर पिन पर आती है। यहाँ एक कंडेंसर लगी हुई रहता है जो कि रिटेस्ट लाइन अक्सर यहीं से होती है। तो एक बार जो है दोस्तों इस कंडेंसर वीक नहीं है, फिर भी हम इस कंडेंसर को एक बार चेंज करके देखेंगे। तो यहाँ तेरह वोल्ट की सप्लाई की जगह एक रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है और यहाँ यहाँ के थ्रू हमें जो है दोस्तों यहाँ छः नंबर पिन पर से सप्लाई आठ वोल्ट की जगह एक ग्राउंड पर शॉर्ट किया हुआ रहता है, जो कि कंडेंसर के थ्रू हमें माइनस चौदह वोल्ट की सप्लाई से टच किया हुआ है। तो यहाँ जो एक कंडेंसर लगा हुआ है तीन नंबर और छः नंबर पिन पर, इस कंडेंसर को सबसे पहले हम रिमूव करेंगे। चलिए हम देखते हैं दोस्तों किस जगह है ये। तो ये वर्टिकल सेक्शन से ही एक कंडेंसर तीन नंबर पिन और छः नंबर से टच किया हुआ रहता है। तो यहाँ भी हम दिखाएंगे दोस्तों अच्छी तरह से। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों एक कंडेंसर लगा हुआ है और उसके साइड में ही एक छोटा सा कंडेंसर और है और यहाँ एक रेजिस्टेंस जो है दोस्तों हमें जला हुआ दिखाई देता है। तो देख सकते हैं दोस्तों छः नंबर पिन से जो हमारे रेजिस्टेंस के थ्रू कंडेंसर पर जो सप्लाई आती है, ये सप्लाई जो है दोस्तों रेस्टन जला हुआ है, जिसकी वजह से हमें रिटेस्ट लाइन की प्रॉब्लम इस टीवी पर देखने को मिलता है। तो दोस्तों, हम सबसे पहले जो है रेस्टन को हम बाहर निकालेंगे और इसे कंटिन्यूटी पर हम जाके चेक करके देखेंगे, नहीं तो यहाँ से बाहर से भी हम इसे कंटिन्यूटी पर हम चेक करके देख सकते हैं। तो यहाँ कंटिन्यूटी हमारी जो है दोस्तों छः नंबर पिन से जो हमारी आउट आती है वो सप्लाई पर हमारी यहाँ रेस्टन लगा हुआ है, ये रेस्टन अभी ओपन हो चुका है। तो दोस्तों ये छोटा सा जो है दोस्तों एक रेस्टन लगा हुआ रहता है जो कि टेन ओम्स की रेस्टन है। तो इस रेस्टन को हम सबसे पहले ओपन करेंगे और यहाँ हम एक दूसरा रेस्टन किसी भी पीसीबी से खोल के सबसे पहले चेक करके देखेंगे। अगर एक रेस्टन की वजह से ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों, क्योंकि ये वर्टिकल सेक्शन का ही फॉल्ट है, हम सबसे पहले ही बता चुके हैं। तो चलिए हम उस रेस्टन को सबसे पहले हम रिमूव करेंगे। तो रेस्टन को हम निकाल चुके हैं और देख सकते हैं यहाँ जो रेस्टन लगा हुआ है, इस रेस्टन की जगह हम ये दूसरा रेस्टन जो हम पीसीबी से खोल के रखे हैं, इसे हम बाहर से लगा के चेक करके देखेंगे टीवी पर। तो चलिए हम और एक बार जो है दोस्तों हम कंटिन्यूटी भी हम आप सभी को दिखा देते हैं। दूसरा जो रजिस्टर है दोस्तों इसका कंटिन्यूटी देख सकते हैं, बीप की आवाज़ भी सुनाई देता है। और यहाँ रेजिस्टेंस की जगह हम सेम इसी रेजिस्टेंस की जगह हम इसे सॉल्ट कर देंगे और फिर से जो है दोबारा हम पीसीबी पर लाइन देंगे और आप सबको दिखाएंगे। एक छोटे से रेजिस्टेंस की वजह से हमारे पीसीबी पर ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी। तो चलिए हम इसे लगा के जो है दोस्तों चेक करके दिखाएंगे। ये रेजिस्टेंस जो है दोस्तों जला हुआ था, जिसकी वजह से ये हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं दोस्तों ये टीवी हमारी जो दोस्तों एक रेजिस्टेंस की वजह से रिटेस्ट लाइन आ रही थी। तो चलिए हम टीवी पर देखते हैं। तो देख तक सकते हैं दोस्तों टीवी हमारी साइड पर जो है दोस्तों हल्की हल्की गेप आ रही है, लेकिन वीडियो जो है दोस्तों पूरा क्लीन फोटो आ रही है। जो रिटेस्ट लाइन थी वो अब गायब हो चुकी है और कहीं पर भी फेक वीडियो हम नहीं बनाए हैं दोस्तों, देख सकते हैं। अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और चैनल पर जो है दोस्तों पहली बार विजिट किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन घंटी को ऑल पर सेट करके रखें ताकि हमारी द्वारा बनाई हुई हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। तो मिलते हैं ऐसे वीडियो लेकर, तब तक के लिए।